हाय एवरीवन, सो इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूँ अटॉस के एसोसिएट कंसल्टेंट पोस्ट के लिए। तो एक चीज़ मैं आपको बताना चाहता हूँ कि अटॉस के बारे में मैंने सब कुछ ऑलरेडी डिस्कस कर चुका हूँ, जिसका लिंक आ रहा होगा आई बटन पे। ये वीडियो मैं इसलिए बना रहा हूँ क्योंकि उस वीडियो के कमेंट सेक्शन में मुझसे एसोसिएट कंसल्टेंट पोस्ट के स्पेसिफिक चीज़ें पूछी गई हैं, वर्क के बारे में पूछा गया है, इसलिए मैं ये वीडियो बना रहा हूँ। इसमें केवल मैं वर्क के बारे में बात करूँगा, वो भी एसोसिएट कंसल्टेंट की, ठीक है, और किसी भी चीज़ के बारे में बात नहीं कर रहा हूँ। और बाकी आपको कुछ भी अटॉस के बारे में पता करना है तो आप उस वीडियो को जाके देखो, उसमें मैंने पूरा डिस्कस किया था, आप लोगों ने बहुत अच्छा रिस्पॉन्स भी दिया है, तो थैंक यू सो मच। तीसरी चीज़, अटॉस के बारे में बॉन्ड को लेके काफ़ी कुछ क्वेश्चंस है, तो बॉन्ड को लेकर भी मैं एक सेपरेट वीडियो अभी ला ही रहा हूँ, दो तीन दिन में आपको पता पड़ जाएगा, तो उसको भी आप जरूर देख लेना। तो मैं स्टार्ट करता हूँ, सबसे पहले एसोसिएट कंसल्टेंट की बात करता हूँ मैं। तो देखो, अटॉस में जब आप ज्वाइन करोगे ना, तो अटॉस में क्या होता है कि सबसे पहले एज अ फ्रेशर अगर आपने ज्वाइन किया है, ठीक है, तो वो ज़्यादातर आपको ट्रेनिंग के पोस्ट पर उठा लेती है, ठीक है, ट्रेनिंग के पोस्ट पर उठा लेती है। अब ट्रेनिंग के पोस्ट पर क्या होता है बेसिकली कि आपको कोई भी डेवलपमेंट का वर्क नहीं दिया जाता है। जब मैं बात करता हूँ एसोसिएट कंसल्टेंट की, आपको एसोसिएट कंसल्टेंट पर सिलेक्ट किया है अगर अटॉस ने, तो बेसिकली चीज़ क्या होती है कि जितना भी ट्रेनी का काम है वो आपको करना ही पड़ेगा, जो ट्रेनी वाला एक रोल होता है, साथ में आपकी 25 से 30% रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ और बढ़ जाती हैं। अब मैं बताता हूँ कि वो रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ क्या हैं, थोड़ा सा मैं डिस्कस करना चाहता हूँ इस बारे में। तो जो ट्रेनी होता है, ट्रेनी का बेसिक रोल होता है सपोर्ट, टेस्टिंग, टिकट रिजॉल्व करना, डॉक्यूमेंटेशन, चार काम होते हैं। सपोर्ट का काम क्या होता है, किसी भी प्रोजेक्ट में सपोर्ट प्रोवाइड कराना। सपोर्ट जैसे आपको पता ही होगा, एक्सेस रिलेटेड इश्यूज हो गए, या डेटा, डेटा की प्रोफाइल क्रिएट करना, डेटा गैदरिंग का इशू काम हो गया, ये सब सपोर्ट रोल में आता है। टिकट रिजॉल्व का अगर कोई काम हो गया तो टिकट रिजॉल्व का मतलब क्या होता है, किसी को एक्सेस, एक्सेस रिलेटेड कोई इशू आ रहे हैं, किसी पर्टिकुलर सॉफ्टवेयर रिलेटेड कोई इशू आ रहे हैं, तो वो होता है एक्सेस रिलेटेड काम, वो काम आ गया। डॉक्यूमेंटेशन सबको पता ही है। टेस्टिंग में अटॉस में बेसिकली आपको यूनिट टेस्टिंग करनी पड़ती है प्रोजेक्ट्स की, ठीक है। अब जो एसोसिएट कंसल्टेंट होता है उसको ये काम तो करने ही पड़ते हैं, प्लस उस पर एक बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी ऐड करी जाती है, उसको हम कहते हैं डेवलपमेंट, जो कि एक ट्रेनी वाला बंदा नहीं कर रहा होता है। डेवलपमेंट में क्या होता है, जैसे कि आपको काफ़ी सारे, जैसे अटॉस में डोमेन्स हैं, सपोज आपको सैप मिला, सैप में आपका जो प्रोजेक्ट है, जो प्रोजेक्ट है पूरा प्रोजेक्ट अटॉस में ऐसे नहीं होएगा कि पूरा पूरा प्रोजेक्ट एक टीम पे दिया जाए, क्योंकि यहाँ पर अटॉस में आ, मैं कहूँगा कि मेंटेनेंस रिलेटेड प्रोजेक्ट है या मतलब एक कोई स्क्रैच वाली चीज़ नहीं होगी। एसोसिएट कंसल्टेंट का काम क्या होगा कि आपको उसमें प्रोजेक्ट में जो भी ऑब्जेक्ट है वो आपको डेवलप करना पड़ेगा, ठीक है, बेसिकली कोडिंग का काम करना पड़ेगा आपको एसोसिएट कंसल्टेंट में। साथ ही साथ में एसोसिएट कंसल्टेंट पे एक और रिक्वायरमेंट ऐड होती है, वो है इंफॉर्मेशन गैदरिंग की। तो जहां एक ट्रेनी ज़्यादा इंटरेक्ट नहीं करता है क्लाइंट से या प्रोजेक्ट लीड से, एसोसिएट कंसल्टेंट का ये काम होता है कि वो अपने पूरे ऑब्जेक्ट की सोल रिस्पॉन्सिबिलिटी ले। जो भी उसने ऑब्जेक्ट लिया है, ऐसा माना जाता है कि उसको सपोर्ट की ज़रूरत ज़्यादा नहीं पड़ेगी किसी और से, और वो उस ऑब्जेक्ट को पूरा डेवलप करने का खुद ही रिस्पॉन्सिबल है। वो डेवलप करेगा, टेस्ट करेगा, सब कुछ करेगा। तो ये काम होता है एसोसिएट कंसल्टेंट का। मतलब आप समझ गए, ट्रेनिंग के काम से डेवलपमेंट और इंफॉर्मेशन गैदरिंग वाला जो काम है वो एसोसिएट कंसल्टेंट में बढ़ जाता है। A really good job to do. लेकिन उसके लिए एक चीज़ है कि आपका जो प्रोजेक्ट है उस पर काफ़ी डिपेंड करता है कि प्रोजेक्ट की रिक्वायरमेंट क्या है, प्रोजेक्ट कितना अच्छा है, टेक्नोलॉजी क्या है, स्टैक क्या है, इस पर बहुत डिपेंड करता है। Otherwise Atos is a really good company, very lenient work culture, good work culture, very minimal work pressure, over time भी ज़्यादा नहीं होता है, आपको अलाउंस वगैरह मिल जाते हैं अगर आप नाइट शिफ्ट में करते हो या वीकेंड्स पे वर्क करते हो। ओवरऑल काम के करने के हिसाब से बहुत अच्छा है। लेकिन अगर मैं कहूँ हाइक्स के मामले में तो वहाँ थोड़ा सा लेक कर जाता है, ग्रोथ के मामले में थोड़ा सा लेक कर जाता है। Otherwise it is a beautiful company to work with, आपको काफ़ी कुछ सीखने को मिलेगा, एक फन फीलिंग एनवायरनमेंट है। आई होप मैंने आपको क्लियर किया है कि एसोसिएट कंसल्टेंट पे क्या वर्क होता है। इससे ज़्यादा मैं आपको नहीं बता सकता, वो आप समझ सकते हो कि वरना फिर वो कंपनी की इंटरनल पॉलिसीज़ में हो जाता है, क्योंकि मैं अटॉस में वर्क नहीं कर रहा, बट जो आपको और वीडियोस देखने को मिलती हैं, कुछ लोग हैं, दोस्त वगैरह हैं, वो अटॉस में वर्क कर रहे हैं, तो इसलिए मैं आपको इतनी इन्फॉर्मेशन ही दे सकता हूँ। Okay, so thank you so much for watching this video.